Welcome to A K technology and travel family. आज हम जा रहे हैं गणेशपुरा। जो आपने टाइटल देख के तो पता चल ही गया होगा कि आज हम जा रहे हैं गणेशपुरा। गणेशपुरा अहमदाबाद से 59 किलोमीटर जाने के लिए है, ठीक है। और साथ साथ में आपको ये भी बताया कि, कि वहाँ पे गणेशपुरा गणेश जी वहाँ पे स्थापित कैसी तरह हुए और उनका क्या महत्व है, वो सब कुछ डिटेल आपको हम विस्तार पूर्वक आपको बताएंगे। तो बने रहिए इस चैनल के माध्यम थ्रू, आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी आपको। तो इस चैनल को शुरू से देखिएगा और उसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और ऑल बेल आइकॉन का जो आइकॉन है उसको प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि गणेशपुरा उनका क्या प्रागट्य परिचय है, उसका पूरा डिटेल्स हम आपको शेयर करने जा रहे हैं, ठीक है। तो विक्रम संवत 933 आषाढ़ वद चार का दिन था रविवार। जो हाथेल था गांव, वहाँ पे केरडे का जो जाला था वहाँ पे सब खोदकाम हो रहा था। जब खोदकाम हो रहा था तो अचानक वहाँ पे से गणपति दादा की मूर्ति वहाँ पे प्रकट हुई। जब प्रकट हुई मूर्ति तब उन सब लोगों ने देखा कि भाई ये जो मूर्ति है, ये मूर्ति जो है वो मूर्ति के पैर में सोने का तोड़ा है, कान में कुंडल है और माथे के मुकुट है, केड़ में कंदोरा है। उसके साथ ये मूर्ति पूरा प्रकट हुई। प्रकट होने के बाद सब लोगों ने वहाँ पे देखा कि भाई ये जो मूर्ति है कौन से गांव में विराजमान होगी, मतलब आपस में वो लोग झगड़ने लगे। तब जाके वहाँ पे सब लोग आए। जो तीन गांव थे, जो तीन गांव का नाम मैं बताने जा रहा हूँ, जो इसका नाम था आ, मतलब रोचका था, कोट था और वनकुंडा करके जो गांव थे, वहाँ के जो बड़े बड़े आगेवान थे वो लोग आए। उन्होंने ऐसा मतलब परिस्थिति देख के उन्होंने ऐसा सोचा कि भाई एक काम करो, ये सब रहने दो, उसके आप ऐसा कहिए कि ये जो मूर्ति है उसको बैलगाड़ी में रख दो। बैलगाड़ी में रखने के बाद शर्त ये थी कि वो बैलगाड़ी को कोई भी हंकारेगा नहीं, वो बैलगाड़ी जो है अपने आप जाएगी, जहाँ पे भी जाना है वहाँ पे जाएगी और जो वहाँ पे रुकेगी और जो मूर्ति वहाँ जो जहाँ जगह पे वहाँ पे रुकेगी वहाँ पे ही गणेश जी का स्थापन हो जाएगा। ऐसी तरह करके सब लोगों ने हाँ किया। उसके बाद जो मूर्ति थी गणेश जी की, जो खोदकाम करके टाइम पे उनको मिली थी, वो मूर्ति को उन्होंने गाड़े में रखा। गाड़े में रखने के बाद उन्होंने वो मूर्ति जो थी उसको गाड़े में रखने के बाद देखा कि भाई वहाँ से तो बेल तो चले गए, मतलब गाड़े में जैसी मूर्ति रखी बेल अपने आप निकल गए, गाड़ा अपने आप चलने लगा बिना बेल का। और वो चलते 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 गणेशपुरा जो टेकरा था वो टेकरे पे जाके वो वहाँ पे रुक गया। जब वहाँ पे रुका तो वहाँ पे एक भरवाड़ था, दूधो भरवाड़ बोला जाता है उसका। तो उन्होंने वो टेकरे पे से वो गणपति जी की जो मूर्ति थी वो मूर्ति को वहाँ पे नीचे रखा। जैसे ही वहाँ पे नीचे रखी तब वो वहाँ पे गणेश जी विराजमान हो गए। तब से उनको गणेशपुरा बोला जाता है, गणपतपुरा बोला जाता है, जो कोर्ट में आया हुआ है। ये जो था गणेश जी का पूरा प्रागट्य परिचय था, जिसका मैंने आपको विस्तार पूर्वक डिटेल दिया होगा। दूसरा ऐसा है कि ये जो पहले गणेश गणपतपुरा जी थे, ठीक है, जो कोर्ट में आए थे, वहाँ पे क्या था, पहले तो जो गणेश जी का स्थापन हुआ था तब एक नॉर्मल मंदिर था और उसके सामने एक पेड़ लगा हुआ था। और मान्यता ऐसी थी कि अगर वो पेड़ में से जो शाख होती है, डंडियाँ होती है, अगर वो तोड़ के अपने घर पे ले जाओ तो क्या है कि आपके घर पे कभी भी लक्ष्मी जी का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ऐसी मान्यता पहले बताई जा रही थी। आप देख सकते हो कि मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे कार का पार्किंग है, हो गया है अभी, और गणपति जी का पूरा मंदिर का पूरा विस्तरण हो चुका है वहाँ पे, और प्रवेश द्वार वो सब कुछ सब चेंज कर दिया गया है। आज की तारीख में सब चेंज है, सब बढ़िया बना दिया है मंदिर को, पूरा रिनोवेशन करके, जीर्णोद्धार करके।
आप देख रहे हो आगे कि जो मंदिर का।
देखो आगे वीडियो में आपको पता चलेगा। प्रवेश द्वार है बहुत ही बड़ा कर दिया गया है अभी। और बोलो गजानन महाराज की जय। आप जो है वहाँ पे मंदिर में परिसर में फ़ोन ले नहीं जा सकते, मतलब अंदर मंदिर के जो गर्भगृह है वहाँ पे आप फ़ोटो नहीं क्लिक कर सकते। तो मैंने थोड़े क्लिप्स जो फोटोग्राफ्स है वो मैंने ऐड किए हुए हैं, आप देख लीजिए और दर्शन का लुत्फ़ ले लीजिए। मंदिर में जाने के लिए आपको बाहर से ही मैं जूम करके दिखा रहा हूँ गणेश जी की जो मूर्ति है उसका आप दर्शन ले लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बाहर ही फ़ोन रखना पड़ेगा। तो मैंने जूम करके ट्राई किया हुआ है वीडियो में फ़ोटोग्राफ्स आने के लिए, और साथ साथ में मैंने जेपीजी फाइल्स भी ऐड किया हुआ है, तो आपको उसके द्वारा भी आपको दर्शन का पूरा मतलब गणेश जी जो है, ये जो गणपतपुरा में जो गणेश जी है वो पूरे इंडिया में मतलब खड़े रहने वाले एक ही गणपति जी है, मतलब उसको ऊबा ही पूजा जा रहा है, वो पहले ही है। और दूसरी चीज़ ये है कि गणेश जी की जो सूंड है वो दाएँ की तरफ है, जो बहुत ही शुभ माना जा रहा है।
ये मंदिर के बाहर का आपको व्यू दिखा रहा हूँ और आपको ध्वजा का भी दर्शन करवा रहा हूँ। और दूसरा चीज़ ये है कि गणपतपुरा में एक और भी है, मतलब कि जहाँ पे बहुत बाहर से दूर से लोग आ रहे हैं मनोकामना पूर्ण करने के लिए। यहाँ पे क्या है कि मनो पहले आप जब आते हो तब यहाँ पे स्वस्तिक आप देखते होगे कि उल्टा करते हैं सब लोग। उल्टा इसलिए किया जाता है कि आपकी मनोकामना अभी मांग रहे हो तो आपको उल्टा साथिया करना है, स्वस्तिक करना है उसको। जब आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है तब वापिस ही यहाँ पे आके उसको सही तरीके से साथिया करना होता है। उसके ऊपर मोदक और कुछ पैसे चढ़ाए जाते हैं और गेहूं का ही वहाँ पे होता है सब कुछ और गेहूं से ही स्वस्तिक बनता है। तो देख लीजिए। क्या क्या आप लोग जानते हो कि, कि गणेश जी की पूजन में जो यूज़ किया जाता है Durva, खिजड़ा और सफ़ेद आंकड़ा का, उसका भी क्या महत्व है? नहीं पता तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता दूंगा कि उसका भी क्या महत्व है। जो देवों थे, ऋषि मुनियों थे, उसको जब त्रास हो रहा था, देवों और ऋषि मुनियों को बहुत ही त्रास दे रहे थे। अल्कासुर नाम का जो एक राक्षस था, अनलासुर करके, उसका राक्षस का बहुत ही ज़्यादा मतलब त्रास दे रहा था देवों और ऋषि मुनियों को। तो उसको वो सुहा करने के लिए भगवान गजानन को याद किया गया। तब भगवान गजानन प्रकट हुए और उन्होंने क्या किया कि पूरे का पूरा अनलासुर को वो निगल गए और अपने पेट में समा लिया। समा लेने के बाद अचानक से गणेश जी को दाह उपड़ने लगा। दाह बोले तो एसिडिटी उपड़ने लगा। तब ब्रह्मा, विष्णु और महेश ने बहुत ही सारा उपाय किया कि उनका दाह जो है वो खत्म हो जाए और गणेश जी को अच्छा हो जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। गणेश जी को दाह कुछ भी मतलब कम हुआ ही नहीं। तब क्या किया कि अट्ठासी जो सहस्त्र ऋषियों थे उन्होंने प्रत्येक दाह को मतलब 21 करके Durva गजानन को चढ़ाया। Durva बोले को धरा, धरा गजानन के मस्तिष्क से लेके मस्तिष्क पे चढ़ाया। मस्तिष्क पे चढ़ाने के बाद गजानन का जो दाह था वो कम हो गया। कम हो जाने के बाद उन्होंने प्रसन्न होके सबको ये बताया कि, कि अगर जो Durva मेरे सर पे चढ़ाएगा तो उसको सहस्त्र यज्ञ ज्ञान, व्रतदान और तीर्थ पुण्य मिलेगा। ऐसा गणेश पुराण का जो 106 नंबर है उसमें ऐसी तरह बताया गया है। दूसरा है खिजड़ा और सफेद फूल, उसका भी मैं महत्व बता देता हूँ। उर्वशी ऋषि की जो पुत्री थी शमी और उसका जो जमाई था मंदार, वो बहुत ही रूपवान थे। जब जय वहाँ पे जो भगत थे ऋषि बासु भृशुंडी, वहाँ पे उनके आश्रम में आ गए अचानक से और वहाँ पे देखा कि ये कद्रू पे है तो उनका मतलब मनहार करने लगे। तो उन्होंने क्या किया, भृशुंडी ऋषि ने श्राप दिया। उर्वशी की ऋषि जो थी, कन्या जो थी, मतलब पुत्री जो थी, उसको श्राप दे दिया, जो थी शमी और उनका जो जमाई था मंदार, उसको उन्होंने श्राप दे दिया और उनको दोनों को वृक्ष में परिपालित कर दिया और वहाँ पे से वो निकल गए। उसके बाद मनहर गुरु जी ने महर्षि शौनक और उर्वशी ने गजानन षड्यंत्र मंत्र का जाप किया, जो 12 साल तक तपस्या किया उन्होंने। तपस्या करने के बाद वहाँ पे भगवान गजानंद प्रसन्न हुए। प्रसन्न होने के बाद उन्होंने भूषण जी स्वामी जी जो थे वो भी उनके बहुत ही बड़े भक्त थे, तो उन्होंने क्या कर दिया कि उनके वचन का कुछ आरोहण ना हो, इसीलिए उन्होंने ऐसा बताया कि जो मूर्त से स्थापित होगा मंदार मतलब सफेद आंकड़ा, तो उसका फूल और खिजड़े समी, समी मतलब खिजड़ा, उसका फूल पान जो मेरे पे चढ़ाएगा, मेरी पूजन में रखेगा, उसका सर्व इच्छाओं परिपूर्ण होगा। ऐसी तरह Durva, खिजड़ा और सफेद आंकड़ा का भी महत्व बताया गया है। और उसके बाद वहाँ से हमने प्रसाद लिया, जो गणेश जी के अति प्रिय मोदक के लड्डू जो थे वो लिया और हम घर की तरफ निकल गए। बोलो गजानन महाराज की जय। इस वीडियो में आपको अगर कुछ भी नॉलेज अच्छा मिला है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और घंटी दबा के आप ऑल नोटिफिकेशन ले सकते हो।